नमस्कार आप देख रहे हैं ट्टिट वंडी फोन यूजर मैं हूँ आपके साथ साखशी निर्वान गाजयबाद में हिंडर एर बेस पर भायू सेना का पहला C-17 ग्लोब मास्टर करीब 206 को रोमानिया से लिकर पहुचा देश के रक्षा राजयमंत्री अजयभट ने उनका यहाँ पर स्वागत किया राग को तकरीबन एक बच कर 30 मिनट पर वायू सेना का ग्लोब मास्टर हिंडन एर बेस पर उत्रा यहाँ पर स्वागत की पूरी तैयारी की गई थी नई दिल्नी की रहने वाली फीमेल स्टूडेंट्स ने बताया कि उनके सामने ही कुछ चात्रों के साथ यूक्रेन में मार पीट हुई थी उन्होंने पूरा मामला बताया कि किस तरह से ही है मार पीट हुई थी वही नूने बताया कि कैसे भीड होने की वज़ाज से कई छात्र महाँ पर चोटी हो गए थे वह पल काफी दरामना था सबसे भावुक पल वो था जिस समय बच्चे अपने माता पिता से मिले यह पल हमारे कैमरे में कैद हुए जैसे हिंडन एयर बेस पर सी 17 से पहुँचे इस्टुडेंट्स को लेकर आई बस एयर बेस के बाहर पहुची पैरेंट्स का जमावणा लगा हुआ था अपने बच्चों को देखकर पैरेंट्स भावख हो गए कैमरे पर कई पैरेंट्स इतने भावख हो गए कि वह कुछ नहीं बोल पाए और रोनी लगे उनकी आखों में खुशी के आँसू थे कैमरे में कैद हैं स्टूडेंट्स अपने माता-पिता के पैर्चू रहे थे संस्किर्ती इन तस्वीरों में जलगती है इन तस्वीरों में एक राहत भी है कि चिंता के उन फलों का आखिर कार अंत हुआ और अब अपने अभिवाखों से मिले हैं हमने ऐसे ही कई पैरेंट् गुल्दस ते और बाला और बिठाई लेकर आए थे